Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Hindustan Aeronautics Limited HAL की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023। HAL एक नवरत्न PSU company है, क्योंकि सरकारी कंपनी है तो Permanent Job यहाँ पर रहेगी, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है, जो अच्छी चीज़ है। टेंशन मत लो, WITHOUT GATE SCORE SELECTION रखा गया है and yes all India apply कर सकते हैं। CTC provide कर रहे हैं 15 लाख पर एनम, बहुत बढ़िया CTC है। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B tech in mechanical वाले बच्चे ही अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, 2 साल का एक्सपीरियंस नेसेसरी है, फ्रेशर्स अप्लाई नहीं कर सकते। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हैं क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। वैसे एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अभी तक अगर आप Job Updates community में नहीं जुड़े हो then do download Shrenik Jain Study Simplified app, visit the community, ताकि आप अपने जैसे ही सीरियस जॉब सीकर्स के साथ एक रिलेशनशिप बना सको, उस ग्रुप के अंदर डिस्कशन कर सको कि कहाँ से पढ़ाई कर रहे हो, कौन से कोर्सेज बढ़िया है, इंटरव्यू क्वेश्चन शेयर करना हो, टेस्ट सीरीज के रिव्यूज़ लेने हो, मटीरियल शेयर करना हो, सब कुछ आप वहाँ पर कर सकते हो। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, अराउंड 1700, तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अब डाइव इन करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये HAL की ऑफिशियल वेबसाइट है और आप देख सकते हो अप्लाई करने के लिए और बाकी सारी डिटेलिंग यहाँ पर दे रखी है। तो पहले लिंक पर अगर आप क्लिक करोगे तो ये PDF open हो जाएगी। HAL एक नवरत्न CPSU company है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, और यहाँ पर आपके लिए जो वैकेंसी है इन टोटल 4 वैकेंसी है, अनरिजर्व में 3, OBC NCL के लिए 1 पोजीशन आपकी है इंजीनियर कस्टमर सर्विसेज। ठीक है, जो आपका लोकेशन है वो यहाँ पर जामनगर, भुज, गोरखपुर एंड आंवला में रखा गया है। ठीक है, उसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिग्री होनी चाहिए, बी बी टेक कोई भी चल जाएगा, बट मैकेनिकल ब्रांच से ही, अगर इसके अलावा कोई ब्रांच है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और फिर यहाँ पर रेगुलर या फुल टाइम डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर आपने करस्पॉन्डेंस, पार्ट टाइम या डिस्टेंस लर्निंग से किया है, ई लर्निंग से किया है, ये सब नहीं चलेगा। उसके अलावा पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस 2 साल का होना चाहिए, किस में होना चाहिए, यहाँ पर ये सारा डिटेलिंग दे रखा है। PDF के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आराम से पढ़िएगा। और अगर आप वो ऐप के अंदर देख रहे हो, कोर्स के अंदर, तो फोल्डर में ही आपको PDF मिल जाएगा। एज लिमिट जो है यहाँ पर अपर एज लिमिट अनरिजर्व के लिए 35 इयर्स है, OBC NCL के लिए 38 इयर्स है, उनको रिलैक्सेशन मिल जाता है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो that basic पे आपका जो है वो 40,000 ये होगा, पर ये फाइनल पे नहीं होता है क्योंकि उसके ऊपर D H R A, perks, allowances, accommodation, बाकी सारी चीज़ें अगर आप ऐड कर लेते हो तो आपकी CTC जो है 15 लाख पर एनम की हो जाती है। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो 500 रुपीज़ है, पर अगर आप S C S T P W D candidate हो तो कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे नहीं करनी है। वैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, ऑफलाइन तरीके से भरना है। कैसे क्या भरना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको भरना है, पूरा डिटेलिंग यहाँ पर दे रखा है तो आप आराम से देख सकते हो। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स भी जो है वो आपको भेजने पड़ेंगे हाउ टू अप्लाई के लिए। यहाँ पर सारा कुछ दिया गया है, ध्यान से देखना। कैंडिडेट जो है उनको ये पूरा का पूरा एप्लीकेशन फॉर्मेट जो प्रिस्क्राइब किया गया है लिंक के अंदर, वो पूरा का पूरा यहाँ पर इस एड्रेस में भेजना है। और जो पेमेंट भी है वो ऑफलाइन है, यहाँ पर एप्लीकेशन भी ऑफलाइन है, तो सारी चीज़ें ऑफलाइन है, इस चीज़ का नोट करना है। इंडियन नेशनल अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो यहाँ पर जो भी आप फॉर्म भरोगे उसके बेसिस पर शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा। इनिशियल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, रेलिवेंट एक्सपीरियंस देखा जाएगा, वो सब होने के बाद आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उसमें ये रेशियो दिया गया है और इस हिसाब से बाद में सिलेक्शन रखेंगे, ठीक है। बस मुझे लगता है इतनी सी बात है और तो कुछ ज़्यादा है नहीं। अगर आपको जॉब डिस्क्रिप्शन जानना है तो ये रहा job description. That's it for today. I hope you enjoyed the video. Meet in the next video. Up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.